गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज सेवन्थ मार्च 2022 है। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज एनालिसिस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ इसे शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और वीडियो को निश्चित तौर पे लाइक कर दें। साथ ही साथ जिन लोगों ने हमारे टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया है, जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण का पीडीएफ इस तरह से टिक करके मैं वहां प्रोवाइड करता हूं आपको, ताकि प्रत्येक दिन इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप लोग पढ़ लें। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले इस क्वेश्चन का जवाब सभी लोग कमेंट में दीजिएगा, अटेम्प्ट कीजिएगा। चार स्टेटमेंट है एफडीआई को लेकर के, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को लेकर के चार स्टेटमेंट में है और आपको बताना है कि कौन सा सही है। और ये प्रश्न यूपीएससी 2012 में पूछा गया है। पहला स्टेटमेंट है कि भारत में विदेशी कंपनियों की सहायक कंपनियां। दूसरा है कि भारतीय कंपनियों में अधिकांश विदेशी इक्विटी होल्डिंग। तीसरा स्टेटमेंट है कि विदेशी कंपनियों द्वारा विशेष रूप से वित्त पोषित कंपनियां। और चौथा स्टेटमेंट है कि पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, पोर्टफोलियो निवेश। ये चार स्टेटमेंट है। अब पहला ऑप्शन है, देखिए ऑप्शन पे आइए। पहला ऑप्शन है कि चारों ही स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन बी दूसरा और चौथा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन सी पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट सही है। सभी लोग इसको अटेम्प्ट कीजिएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है और एलिमिनेशन मेथड से इसको इजी तरीका से बनाया जा सकता है। वीडियो के आखिर में इस पर डिस्कस कर दूंगा। रूस यूक्रेन वार लगातार चल रही है, डेली इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर इसका बेसिक कॉन्सेप्ट आपको समझना है कि इस वार की आखिर शुरुआत क्यों हुई है, तो मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था रूस यूक्रेन विवाद को लेकर के, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा। अब देखिए इस न्यूज़ में चर्चा क्या, इस न्यूज़ में चर्चा यह है कि फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन और तुर्की के राष्ट्रपति तैयब एर्दोगन, ये दोनों ही रूस के राष्ट्रपति पुतिन से बात किए और साथ ही साथ इजराइल के प्रधानमंत्री नाफ्ताली बेनेट ये तो मास्को पहुंच भी गए और रूस के राष्ट्रपति से मुलाकात भी किया। लेकिन इन तीनों के मुलाकात और बातचीत का कोई नतीजा नहीं निकला। रूस युद्ध अभी विराम लगाने की स्थिति में नहीं है। रूस बस एक कमिटमेंट चाहता और इसकी चर्चा हमने सेपरेट वीडियो में भी किया था। रूस ये कमिटमेंट चाहता है कि यूक्रेन इस बात को माने कि वो नाटो में शामिल नहीं होगा, यूक्रेन नाटो में शामिल नहीं होगा और यूक्रेन तटस्थ रहेगा। इस बात को अगर नाटो में शामिल नहीं हो और यूक्रेन तटस्थ रहे, इस बात को अगर यूक्रेन मान लेता है तो ऐसे कंडीशन में युद्ध बंद हो जाएगा, लेकिन इससे कम में रूस मानने वाला नहीं है। बाकी इसको पढ़ लीजिएगा एक बार। और इसी के संदर्भ में एक न्यूज़ नीचे दिया हुआ no fly zone. No fly zone का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है आज मैं डिस्कस आपके साथ करूंगा। नीचे उस न्यूज़ के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। अब देखिए, ऑपरेशन गंगा की सफलता का श्रेय भारत के बढ़ते प्रभाव को, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। एक तो इस न्यूज़ के बैकग्राउंड में ये जुड़ा हुआ है कि विदेश घूमने का अधिकार जो हमें मिला है वो मिला है आर्टिकल 21 के तहत। देश में कहीं घूमिए वो आर्टिकल 19 के तहत आपको अधिकार है, लेकिन विदेश कहीं जाइए तो आर्टिकल 21 के तहत जीवन के अधिकार के तहत आपको अधिकार मिला है कि आप विदेश में कहीं घूम सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि विदेश में कभी अगर आप फंस गए आप या युद्ध जैसी कंडीशन हो गई तो वैसे कंडीशन में जीवन के अधिकार के तहत आपकी रक्षा किया जाएगा। ये कमिटमेंट भारत के संविधान के आर्टिकल 21 के तहत आपको प्राप्त है। और इसलिए हम लोग देखते हैं कि विदेश में अगर कोई नागरिक हमारे फंसते हैं तो कई तरह की सरकार ऑपरेशन लेकर आती है, जैसे ऑपरेशन गंगा, यूक्रेन में फंसे हुए नागरिकों को वापस निकालने के लिए या भारत लाने के लिए ऑपरेशन गंगा अभियान लाया गया। अब देखिए, इस युद्ध को अगर आप देखिएगा गौर से तो एक एडिटोरियल नीचे दिया हुआ है, इस युद्ध में भारत एक तटस्थ की भूमिका निभा रहा है। कैसे? एक तरफ हम जो है रूस के अगेंस्ट वोट नहीं किए और रूस के समर्थन में भी वोट नहीं किए। हमने क्या हुआ कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल हो या यूनाइटेड नेशन महासभा हो, दोनों ही जगह भारत मतदान से बाहर रहा। और साथ ही साथ जब बोलने की बारी आई, उसी समय में जब हमारे वहाँ पे जो प्रतिनिधि है टी एस त्रिमूर्ति, उनको बोलने की बारी आई तो उन्होंने कहा कि यूक्रेन में रूस को हमला बंद करना चाहिए और इसको मानवता के नाते इस समस्या का समाधान किया जाना चाहिए। तो एक तरह से भारत यूक्रेन के भी पक्ष में है, भारत रूस के भी पक्ष में है। साथ ही साथ यूक्रेन को भारत कई तरह से अभी मदद कर रहा है, जैसे खाद्य आपूर्ति के मामले में कई सारी चीज़ें हमने यूक्रेन भिजवाई है वर्तमान में। तो हम दोनों के साथ तालमेल मिला मिला के चल रहे हैं। और इस तरह से ऑपरेशन गंगा की सफलता का श्रेय भारत के बढ़ते प्रभाव को दिया जाता है, निश्चित तौर पर इस तरह से दिया जाता है, क्योंकि पिछले कुछ वर्ष में देखेंगे तो कूटनीतिक रूप से भारत काफ़ी स्ट्रांग भूमिका का निर्वहन कर रहा है। अगर आप इसको गौर से देखिए तो हमने तालिबान को भी इनफैक्ट गेहूं भेजा, फ्री में हमने तालिबान को भी गेहूं भेजा है। तो कहीं ना कहीं हम अपना कूटनीतिक प्रभाव तालिबान में ही, अफगानिस्तान में भी बढ़ाना चाह रहे हैं। और इसी तरह से अभी देखिए वर्तमान में भारत कुछ सहायता इसी तरह से यूक्रेन को भेज रहा है। तो इस तरह से ये सब जो सहायता भेजा जाता है ये अपनी कूटनीतिक श्रेय को आगे बढ़ाने के लिए दिया जाता है या कूटनीति को आगे बढ़ाने के लिए इस तरह की सहायता किया जाता है। बाकी इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट Prelims पर्सपेक्टिव से दिया हुआ है, जैसे भारत दुनिया में मोबाइल उत्पादन में सेकेंड नंबर पे पहुंच गया, चीन के बाद सबसे अधिक मोबाइल का उत्पादन भारत में किया जाता है। स्टार्टअप के मामले में भारत दुनिया में तीसरा नंबर पे है, यूएसए और चीन के बाद तीसरे नंबर पे भारत एक स्टार्टअप में दुनिया पे है। तो ये सब कुछ Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। सुपर थर्टी ने लिखी ऑपरेशन गंगा की कहानी। सुपर थर्टी जो हमारे इंडियन फॉरेन सर्विस के जो तीस अधिकारी हैं वो ऑपरेशन गंगा को सफल बनाने के लिए लगातार दिन और रात मिल करके काम कर रहे हैं। हंगरी में जो हमारा दूतावास था बुडापेस्ट में, वहाँ पे हमारे इंडियन फॉरेन सर्विस के तीस अधिकारी मिल के दिन रात काम कर रहे हैं। इस न्यूज़ के बारे में ऑलरेडी कल हमने डिस्कस किया था। उद्योगों की सुरक्षा को निजी एजेंसियों को तैयार करेगी सीआईएसएफ। अब देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि सीआईएसएफ केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के स्थापना दिवस में आपको अमित शाह जी दिखेंगे। इसका मतलब ये होता है कि सीआईएसएफ मिनिस्ट्री जो है ये मिनिस्ट्री गृह मंत्रालय के तहत काम करती है। तो ये बेसिक पॉइंट है, याद रखिएगा। सीआईएसएफ रक्षा मंत्रालय के अधीन नहीं, गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स को अगर देखा जाए, इसको लेकर के लगातार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके टोटल सात विंग हैं और सातों विंग को लेकर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स के सात विंग है और सातों ही wing central arm police force ministry of home affairs के तहत आता है, केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। तो इसके जो सात विंग है, पहला विंग है border security force. Border security force जो बीएसएफ के जवान है वो रक्षा मंत्रालय के तहत नहीं आता, वो भी गृह मंत्रालय के अधीन आता है। इसको लेकर के भी लोगों में कंफ्यूजन होता है। बीएसएफ के हमारे जवान जो आते हैं, बीएसएफ बेसिकली गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है और बीएसएफ की जिम्मेदारी होती है कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के साथ जो हमारी सीमा है उसकी रक्षा करना, ये बीएसएफ की जिम्मेदारी है। तो बीएसएफ के जवान आपको बांग्लादेश के साथ जो हमारी बाउंड्री है वहाँ मिल जाएगा और पाकिस्तान के साथ जो हमारी बाउंड्री है राजस्थान में, पंजाब वगैरह में, वहाँ पे आपको बीएसएफ के जवान मिल जाएंगे। Central reserve police force CRPF, CRPF basically आप देखते होंगे इलेक्शन के समय में सीआरपीएफ के जवान जो है इलेक्शन करवाने का काम करता है। तो एक रिजर्व पुलिस फोर्स है हमारे देश का और ये भी गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। Central industrial police force CISF, इसके बारे में मुझे डिस्कस करना आज आपके साथ।
चौथा है असम राइफल। म्यांमार के साथ जो हमारी सीमा है उसकी सुरक्षा करता है असम राइफल, यानी म्यांमार के साथ जो भारत की सीमा लगती है वहाँ पे आपको असम राइफल के जवान दिख जाएंगे। पांचवा है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। छठा है सहस्त्र सीमा बल। सहस्त्र सीमा बल एसएसबी के जवान आपको नेपाल और भूटान के पास दिख जाएगा। तो नेपाल और भूटान के पास जो हमारी सीमा है उस सीमा की सुरक्षा करता है एसएसबी के जवान। और सातवां है ITBP, Indo Tibetan border police force. ITBP के जवान बेसिकली चीन के साथ हमारी सीमा की सुरक्षा करता है। तो ये जो सातों ही विंग है ये सभी के सभी आते हैं केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन। और ये क्वेश्चन अक्सर पूछता है कि मान लीजिए कि म्यांमार के साथ हमारी सीमा की सुरक्षा कौन करता है, भूटान के साथ हमारी सीमा की सुरक्षा कौन करता है, नेपाल के साथ हमारी सीमा की सुरक्षा कौन करता है, पाकिस्तान के साथ हमारी सीमा की सुरक्षा कौन करता है। ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है और इसमें अक्सर लोगों को कंफ्यूजन होता है। CISF central industrial police force एक केंद्रीय सशस्त्र बल है जिसे केंद्रीय औद्योगिक बल अधिनियम 1968 के द्वारा इसकी स्थापना किया गया है। गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है और पूरे देश में जितने भी औद्योगिक इकाई हैं, सरकारी अवसंरचना है, उसको सुरक्षा प्रदान करने का काम करता है। मसलन जो हमारे देश में परमाणु ऊर्जा घर है, खाद्यान्न है, तेल क्षेत्र है, रिफाइनरी है, मेट्रो रेल है, दिल्ली मेट्रो में आपको CISF के जवान दिख जाएगा, बंदरगाह है, तो ये सब की सबकी सुरक्षा की जिम्मेदारी होती है CISF के जवानों की। ओके, नेक्स्ट न्यूज ये है नो फ्लाई जोन के बारे में। ये देखिए दो तीन दिन से मैं देख रहा हूँ लगातार चर्चा हो रही है no fly zone. No fly zone क्या है? जेलेंस्की ने यूक्रेन को नो फ्लाई जोन बनाने के लिए बढ़ाया दबाव। देखिए हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि जो अमेरिका है या नाटो के देश हैं या कई अन्य देश हैं, वो यूक्रेन में अपनी सेना यूक्रेन में अपनी सेना नहीं भेज रहा है। वो डायरेक्ट और प्रत्यक्ष तौर पे रूस से लड़ाई नहीं करना चाहता, रूस से भिड़ना नहीं चाहता। रूस के पास विश्व का सबसे अधिक परमाणु हथियार है, तो ऐसे कंडीशन में कोई भी देश डायरेक्टली रूस से नहीं भिड़ना चाहता है और रूस ने अपने परमाणु हथियार को हाई अलर्ट मोड पे डाल दिया, तो डायरेक्टली ये लोग अपनी सेना को नहीं भेजेंगे। तो ऐसे कंडीशन में जो कई सारे वहाँ के सैनिक हैं, चाहे अमेरिका के कई सैनिक हो ब्रिटेन के कई सारे सैनिक हो, जापान हो या कई अन्य देशों के जो सैनिक हैं या वहाँ के जो आम नागरिक हैं, रिटायर्ड सैनिक हो या आम नागरिक हो, वो स्वैच्छिक रूप से जा रहे हैं यूक्रेन रूस के खिलाफ लड़ने के लिए, राइट। ऐसे कंडीशन में अब क्या हो रहा है कि अभी तक क्या हो रहा है कि रूस जो है टैंक के माध्यम से या मिसाइल के माध्यम से हमला कर रहा है, हवाई हमला अभी तक नहीं कर रहा। अब जब 11 दिन हो गया तो अब ऐसी संभावना जताई जा रही है कि अब हवाई हमला यानी फाइटर जेट से हमला करना शुरू कर देगा रूस। फाइटर जेट से अगर हमला करना शुरू कर देगा रूस तो ऐसे कंडीशन में अमेरिका के जो नागरिक अभी यूक्रेन पहुंचे हैं, जो स्वैच्छिक रूप से पहुंचे हैं, अपनी इच्छा से पहुंचे हैं यूक्रेन रूस के खिलाफ लड़ने के लिए, ब्रिटेन के जो नागरिक पहुंचे हैं अपनी इच्छा से रूस के खिलाफ लड़ने के लिए, अन्य देश के जो नागरिक पहुंचे हैं यूक्रेन अपनी इच्छा से रूस के खिलाफ लड़ने के लिए, अगर हवाई हमला होता है तो वो लोग भी मारे जाएंगे। तो ऐसे कंडीशन में नाटो से यूक्रेन लगातार रिक्वेस्ट कर रहा था कि आप इसको नो फ्लाई जोन घोषित कीजिए, नो फ्लाई जोन घोषित कीजिए। नाटो से लगातार रिक्वेस्ट कर रहा है यूक्रेन। नो फ्लाई जोन का मतलब ये होता है कि आप यहाँ पे फ्लाइट नहीं उड़ा सकते हैं। तो यूक्रेन कह रहा है कि आप इसको, नाटो को रिक्वेस्ट कर रहा है कि आप इसे नो फ्लाई जोन घोषित कीजिए। नो फ्लाई जोन अगर घोषित हो जाएगा इसका मतलब ये होगा कि यहाँ से आप फ्लाइट नहीं गुजार सकते हैं, यहाँ आप फ्लाई नहीं कर सकते हैं, यहाँ अपने फाइटर जेट को नहीं गुजार सकते हैं। अगर आप गुजारते हैं तो क्या होगा? मान लीजिए कि नाटो ने नो फ्लाई जोन घोषित कर दिया यूक्रेन को, बावजूद इसके रूस अगर अपने फाइटर जेट उसको यूक्रेन में घुसाता है तो क्या होगा? यूक्रेन में अगर अपनी फाइटर जेट उड़ाता है तो क्या होगा? तो ऐसे कंडीशन में नाटो के देश रूस पे हमला कर देंगे। तो इसलिए जो है नाटो के देश वर्तमान में परहेज कर रहे हैं, इसको नो फ्लाई जोन घोषित नहीं कर रहे हैं। अगर नाटो के देश इसको नो फ्लाई जोन घोषित कर दिया और रूस अपना प्लेन जो है यूक्रेन में उड़ाना स्टार्ट कर दिया, रूस अपना फाइटर जेट यूक्रेन में उड़ाना स्टार्ट कर दिया, तो ऐसे कंडीशन में डायरेक्ट नाटो की टक्कर हो जाएगी आपको रूस से। और डायरेक्ट नाटो जो है रूस से टक्कर लेना नहीं चाहता है, इसलिए नाटो ने अब तक इस क्षेत्र को नो फ्लाई जोन घोषित नहीं किया। तो यही बेसिक इंपॉर्टेंट है कि नो फ्लाई जोन, यूक्रेन बोल रहा है कि नो फ्लाई जोन घोषित कीजिए, क्योंकि अगर आप नो फ्लाई जोन घोषित नहीं किए तो ऐसे कंडीशन में अब जो है रूस के प्लेन अगर यूक्रेन पे हमला करेंगे, रूस के फाइटर जेट यूक्रेन पे हमला करेंगे, तो ऐसे कंडीशन में आपके यहाँ से जो स्वैच्छिक रूप से हमारे यहाँ लड़ने के लिए लोग आए हैं, आपके नागरिक हमारे यहाँ जो स्वैच्छिक रूप से लड़ने के लिए आए हैं वो भी मारे जाएंगे। तो इसलिए आप इसे नो फ्लाई जोन घोषित कीजिए। यूक्रेन ये बात लगातार बोल रहा है, लेकिन अमेरिका इस बात को समझता है कि अगर हम नो फ्लाई जोन घोषित कर दिए तो ऐसे कंडीशन में हमारी डायरेक्ट टक्कर रूस से हो जाएगी। और रूस ने भी कहा है कि अगर नाटो ने नो फ्लाई जोन घोषित कर दिया, रूस ने कहा है कि नाटो ने नो फ्लाई जोन घोषित कर दिया तो ये माना जाएगा कि वो डायरेक्ट युद्ध की घोषणा रूस से कर दिया।
ब्रिटेन प्रधानमंत्री ने छह सूत्रीय कार्यक्रम दिया है, छह सूत्रीय कार्यक्रम यहाँ पे दिया हुआ है, इसको एक बार आप लोग देख लीजिएगा। देखिए आज मंडे का दिन है और मंडे को मुद्दा दिया रहता है। आज का मुद्दा यही है कि आखिर लोग यूक्रेन क्यों जाता है पढ़ाई करने के लिए, खास करके मेडिकल की पढ़ाई अगर आप देखिएगा, मेरे कई सारे मित्र चीन में पढ़ रहे हैं, तो चीन से कई सारे लोगों ने मेडिकल किया है, कई लोग यूक्रेन में हैं, कई लोग रसिया जाते हैं। तो आखिर मेडिकल की पढ़ाई लोग विदेश क्यों जाकर करते हैं, तो उसी के बारे में पूरा मुद्दा दिया हुआ, पूरा पेज उसी के बारे में डेडिकेटेड है, इसको पढ़ लीजिएगा आप लोग। भारत के समक्ष संतुलन साधने की चुनौती। भारत के समक्ष वर्तमान में सबसे बड़ी चुनौती है कि हम किस तरह से संतुलित रखें। हम अमेरिका और यूक्रेन, अमेरिका और रशिया दोनों के बीच में संतुलन साधें। एक तरफ हम देख रहे हैं कि भारत जो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में रूस के विरोध में मतदान नहीं किया, तो इससे हमारा एक स्पष्ट संदेश गया तो कहीं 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 ना कहीं हम रूस के साथ भी हैं, ये संदेश हमने दिया है। दूसरी तरफ Quad के मीटिंग में भारत ने पार्टिसिपेट भी किया है, जो चारों ही देश हैं, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत, इस मीटिंग में भी भारत ने पार्टिसिपेट किया है। तो भारत के पास सबसे बड़ी चुनौती है कि संतुलन को किस तरह से साधा जाए, इसको पढ़ लीजिएगा। ये इंपॉर्टेंट है, ट्रेन को टकराने से रोकेगा कवच। भारत ने स्वदेशी रूप से कवच को विकसित किया है। कवच क्या है? स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली। मान लेते हैं कि एक ट्रेन, ये पटरी है, इस पटरी पे एक ट्रेन है, यहाँ पे एक ट्रेन यहाँ पे जा रही है, यहाँ पे मान लीजिए रुकी हुई है या जा रही है, कम स्पीड से जा रही है। दूसरा ट्रेन यहाँ से 160 किलोमीटर के स्पीड से आगे बढ़ रहा है और ट्रेन का ड्राइवर सो गया। ऐसे क्या, ऐसे में क्या होगा कि ट्रेन, दोनों का ट्रेन का टक्कर हो जाएगा, कई लोग मारे जाएंगे, और ऐसा कई बार हुआ है। तो इससे बचने के लिए भारत ने स्वदेशी रूप से एक रक्षा प्रणाली विकसित किया है, जिसका मकसद ये है कि अगर ट्रेन का स्पीड मान लीजिए 160 किलोमीटर प्रति आवर भी है, इस रफ्तार से भी अगर ट्रेन जा रही है तो दूसरी गाड़ी से लगभग 380 मीटर पहले ही ये ट्रेन रोक देगा, अपने आप रुक जाएगा। यानी ट्रेन का ड्राइवर अगर सो भी गया है तो कवच अपने आप ट्रेन को रोक देगा, अपने आप ब्रेक लगा देगा और ट्रेन को लगभग 300-400 मीटर पहले रोक देगा। ये प्रणाली बेसिकली काम करती है radio frequency identification RFID technique तकनीक पे काम करती है। और ये प्रणाली जो है अब भारत इसको निर्यात करना चाहता है, क्योंकि विश्व में सबसे सस्ता हमने इसे बनाया, राइट। तो इसलिए भारत अब इसे निर्यात करना चाह रहा है और भारत निश्चित तौर पे इसे निर्यात भी करेगा। बाकी इसको पढ़ लीजिएगा आप लोग।
युद्ध नहीं है किसी समस्या का समाधान, इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, वही पॉइंट है जो हमने चर्चा किया है यूक्रेन रूस विवाद में, वही पॉइंट लगभग इसमें दिया हुआ है, तो इसलिए विशेष कुछ पॉइंट मुझे मिला नहीं, इसलिए मैं इस पर चर्चा नहीं कर रहा हूँ, बाकी पढ़ लीजिएगा इसको। यूक्रेन संकट में दिखा खाद्य तेल की मुनाफाखोरी। देखिए खाद्य तेल को लेकर के यूपीएससी लगातार क्वेश्चन पूछ रहा है। चूंकि पिछले चार पाँच वर्ष का पेपर एनालिसिस कीजिएगा तो प्रत्येक वर्ष यूपीएससी खाद्य खाद्य तेल को लेकर के क्वेश्चन पूछता है, क्योंकि हमारी जो फॉरेन फॉरेक्स रिजर्व है, विदेशी मुद्रा भंडार है, वो किसी एक उत्पाद पे अगर सबसे अधिक खर्च होता है, किसी एक खाद्यान्न उत्पाद बोलूँ मैं तो सही रहेगा, किसी एक खाद्यान्न उत्पाद के आयात पे अगर सबसे अधिक खर्च होता है तो वो तेल है, खाद्यान्न तेल है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ इस लाइन को, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसी पॉइंट से यूपीएससी क्वेश्चन पूछा है। पिछले पाँच वर्ष में खाद्यान्न सामान के जो हम आयात करते हैं, बहुत सारे खाद्यान्न सामान के भी भारत आयात करता है, उसमें सबसे अधिक फॉरेक्स रिजर्व जो हमारा खर्च होता है वो खाद्यान्न तेल के लिए खर्च होता है। आम जन पे पड़ेगी जीएसटी की मार। देखिए जीएसटी को लाया गया था 101 संविधान संशोधन के द्वारा, 1 जुलाई 2017 को जीएसटी को लाया गया था, फर्स्ट जुलाई 2017 को जीएसटी को इम्प्लीमेंट किया गया था और जीएसटी परिषद की स्थापना किया गया था आर्टिकल 279 ए के तहत। आर्टिकल 279 ए के तहत जीएसटी परिषद की स्थापना किया गया था और जीएसटी परिषद एक संवैधानिक निकाय है, क्योंकि संविधान के एक अनुच्छेद के माध्यम से इसकी स्थापना किया गया और इस अनुच्छेद को लाया गया था आपको 101 संविधान संशोधन के द्वारा। 1 जुलाई 2017 को जीएसटी इंप्लीमेंट हुआ। जीएसटी में चार तरह का टैक्स है। एक तो जीरो परसेंट का टैक्स भी है, इसको आप एलिमिनेट ही कर दीजिए, जैसे नमक पे आपको कोई जीएसटी नहीं लगता है। तो बेसिकली चार प्रकार का टैक्स है, एक पाँच परसेंट है, एक बारह परसेंट है, एक अठारह परसेंट है और एक अट्ठाईस परसेंट है। अब न्यूज़ में चर्चा ये हो रहा है कि पाँच परसेंट का जो जीएसटी है उसको हटा करके उसको एलिमिनेट कर दिया जाएगा। मिनिमम पाँच परसेंट का जो हमारे पास स्लॉट है उसको हटा करके मिनिमम एट परसेंट कर दिया जाएगा। तो पाँच परसेंट जो जीएसटी का स्लॉट है उसको हटा दिया जाएगा, उससे आठ परसेंट कर दिया जाएगा। तो इससे क्या होता है, पाँच परसेंट का जो जीएसटी है वो आम जन के लिए जीएसटी रखा होगा लगा हुआ, और जो अट्ठाईस परसेंट का जीएसटी है वो अमीर लोगों के लिए जीएसटी अट्ठाईस परसेंट का स्लॉट है। सीन उत्पाद पे जो होता है उस पर अट्ठाईस परसेंट जीएसटी लगता है, सिगरेट वगैरह पे अट्ठाईस परसेंट जीएसटी लगता है। बड़ी बड़ी गाड़ी लीजिएगा, मर्सिडीज वगैरह लीजिएगा, उस पर अट्ठाईस परसेंट जीएसटी लगेगा। तो अट्ठाईस परसेंट जीएसटी बड़े लोगों के लिए है, लेकिन आम जन के लिए जो जीएसटी होता है वो पाँच परसेंट होता है। और इसको बढ़ा करके अगर आठ परसेंट कर दीजिएगा तो इससे क्या होगा कि महंगाई की मार निश्चित तौर पे आम जन पे पड़ेगी, आम लोगों पे पड़ेगी।
अगले वित्त वर्ष के लिए टल सकता है एलआईसी का आईपीओ। देखिए लगातार लगभग चर्चा होती है कि एलआईसी अपना आईपीओ जारी करने वाला है। आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। पहली बार शेयर मार्केट में कोई कंपनी जारी जाती है तो वो अपना आईपीओ जारी करता है, तो लगातार चर्चा होता है। देश में इलेक्ट्रिक कार बनाएगी मर्सिडीज। आर्थिक विकास पर पड़ेगा रूस यूक्रेन का असर। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है न्यूज़। अगर आप बजट का देखे होंगे एनालिसिस, या मैंने एनालिसिस किया था बजट और इकोनॉमिक सर्वे दोनों का, तो उसमें भारत का जो विकास दर था उसको प्रेडिक्ट किया गया था चालू वर्ष का विकास दर। चालू वर्ष मतलब हो गया 2021-22। अभी 2021-22 चल रहा है, 2022-23 अभी नहीं आया है, 2021-22 चल रहा है और ये चलेगा 31 मार्च तक। तो चालू वित्त वर्ष का जो विकास दर है उसको 9.2% प्रेडिक्ट किया गया था। अभी वर्तमान में क्या हुआ, पिछले कुछ वीक पहले आई थिंक रूस यूक्रेन के वार शुरू होने के बाद इसको घटा करके 8.9% कर दिया। अब सोच कर देखिए आप कि कुछ दिन पहले बजट इकोनॉमिक सर्वे जारी हुआ था, उसमें 8.9% था, सॉरी 9.2% था। भारत का विकास दर 2021-22 में 9.2% प्रेडिक्ट किया गया था और जैसे ही वार शुरू हुआ उसको घटा करके 8.9% कर दिया। तो लगभग इस रूस यूक्रेन वार से भारत का जीडीपी ग्रोथ रेट 0.3% कम होगा और 0.3% काफ़ी होता है। तो कहीं ना कहीं इकोनॉमिक इम्पैक्ट इसका पड़ रहा है। रूस यूक्रेन वार का इकोनॉमिक इम्पैक्ट पड़ रहा है कि भारत की आर्थिक विकास दर को आरबीआई ने घटा करके eight point three percent, eight point nine percent कर दिया 9.2% की जगह। सर्वाधिक प्रभावित होंगे छोटे उद्यमी। छोटे उद्यमी को लेकर के मैं थोड़ा डिटेल से डिस्कस कर देता हूँ क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। MSME, micro small medium enterprises, MSME की परिभाषा को 2021 में चेंज किया गया। माइक्रो इंटरप्राइजेस वैसे इंटरप्राइजेस को कहा जाएगा, माइक्रो इंडस्ट्रीज वैसे इंडस्ट्रीज को कहा जाएगा जहां पे विनिर्माण और सेवा दोनों के लिए निवेश 1 करोड़ रुपए से कम होगा और टर्नओवर 5 करोड़ से कम होगा। तो माइक्रो इंडस्ट्रीज वैसे इंडस्ट्रीज को कहा जाएगा जहां पे इन्वेस्टमेंट, निवेश 1 करोड़ से कम होना चाहिए और टर्नओवर 5 करोड़ से कम होना चाहिए।
स्मॉल इंटरप्राइजेस वैसे इंटरप्राइजेस को कहा जाएगा, वैसे इंडस्ट्रीज को कहा जाएगा जहां पे इन्वेस्टमेंट 10 करोड़ से कम होना चाहिए और इन टर्नओवर 50 करोड़ से कम होना चाहिए। दोनों ही कंडीशन फुलफिल करना चाहिए। और मीडियम इंटरप्राइजेस वैसे इंटरप्राइजेस को कहा जाएगा जहां पे इन्वेस्टमेंट 50 करोड़ से कम होना चाहिए और टर्नओवर 250 करोड़ से कम होना चाहिए। तो इससे कहा गया माइक्रो, स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेस, शॉर्ट में इसे एमएसएमई इंडस्ट्रीज कहा जाता है, शॉर्ट में इसे छोटे उद्यमी कहा जाता है। अब देखिए इसकी भारत के अर्थव्यवस्था में इसकी भूमिका देखिए। वित्तीय वर्ष 2018-19 के आंकड़े के अनुसार एमएसएमई के तहत देश में 6.43 करोड़ संयंत्र हैं। 6 करोड़ 34 लाख उद्यम जो है एमएसएमई सेक्टर में देश में काम कर रहा है और इसमें अधिकांशतः ग्रामीण क्षेत्रों में, यानी हम एमएसएमई को स्ट्रॉन्ग करेंगे तभी जाकर के ग्रामीण विकास होगा। ग्रामीण विकास को करने के लिए हमें एमएसएमई को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, हमें छोटे उद्यमी को मजबूत बनाना पड़ेगा। 11 करोड़ लोगों को एमएसएमई रोजगार देता है और इसमें अधिकांश रोजगार शहरी क्षेत्रों में एमएसएमई द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। निर्यात में 49.5% और जीडीपी में 25% का योगदान एमएसएमई रखता है। निर्यात में जितना निर्यात देश में होता है उसमें 49.5%, 49.5% और जीडीपी में 25% का एमएसएमई योगदान रखता है। अच्छा, अब न्यूज़ पे लौटिए। वर्तमान में जो रूस यूक्रेन वार हो रहा है उसको लेकर के सबसे अधिक प्रभावित कौन हो रहा है? छोटे उद्यमी हो रहा है, एमएसएमई उद्योग हो रहा है। इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, क्रांतिकारियों को लेकर के न्यूज़ दिया हुआ है, इसको एक बार आप लोग दे सकते हैं कि स्वतंत्रता सेनानी में जो महिला क्रांतिकारी ने भाग लिया था उसके संबंध में ये चर्चा दिया हुआ है, इसको पढ़ सकते हैं आप लोग। देखिए एलिमिनेशन का टेक्निक क्या है। एलिमिनेशन का सिंपल टेक्निक ये होता है कि सबसे पहले आप गलत स्टेटमेंट को एलिमिनेट कीजिए। तो चौथा जो स्टेटमेंट है पोर्टफोलियो निवेश। पोर्टफोलियो निवेश और एफडीआई और एफपीआई में काफ़ी अंतर होता है। एफडीआई जो होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के बारे में ये न्यूज़ है, और पोर्टफोलियो इन्वेस्ट होता है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट कहा जाता है इसे। तो ये पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट नहीं है, एफडीआई पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट नहीं है। पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट मतलब होता है जैसे शेयर के माध्यम से हम कहीं निवेश करते हैं, तो शेयर के माध्यम से मान लीजिए अगर कहीं हम निवेश करते हैं तो उसको जब चाहे हम निकाल भी सकते हैं, लेकिन एफडीआई के माध्यम से कहीं अगर आप निवेश कीजिएगा तो जब चाहे तब निकाल नहीं सकते हैं उसे, इसलिए सरकार हमेशा एफडीआई को प्रेफर करती है। तो चौथा स्टेटमेंट अगर आप मान लीजिए गलत है, अगर चौथा स्टेटमेंट गलत है तो क्या ए ऑप्शन नहीं होगा, बी नहीं होगा, क्योंकि दोनों में ही चौथा स्टेटमेंट दिया हुआ है, या तो सी होगा या डी होगा। अब देखिए सी और डी दोनों में पहला और तीसरा स्टेटमेंट कॉमन है, यानी पहला और तीसरा स्टेटमेंट बाय डिफॉल्ट सही है। अब दूसरा स्टेटमेंट आप देख लीजिए, अगर दूसरा सही होगा स्टेटमेंट तो आंसर डी हो जाएगा, दूसरा गलत होगा तो आंसर सी हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट है कि भारतीय कंपनियों में अधिकांश विदेशी इक्विटी होल्डिंग, एफडीआई का मतलब ये है कि एफडीआई अगर कोई कंपनी करता है तो वो किसी भारतीय कंपनी में जो है इक्विटी होल्डिंग करता है। जैसे 10% मान लीजिए एलआईसी ने अपना एफडीआई बेच दिया, तो 10% ये जिसको बेचा, जो फॉरेन कंपनी इसमें इन्वेस्ट किया, उसके पास 10% एलआईसी का हक चला जाएगा, 10% का वो एलआईसी का मालिक हो जाएगा। तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.